तो hi everyone and welcome to PhysichemAcademy। तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की जो कि IIT JAM की जो एस्पिरेंट है हमारे, ठीक है, जो जैम 2022, अ, 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या गेट 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। भले ही आप 2023 में जेस देंगे, है ना, टी आई एफ आर का एग्जाम देंगे, ये बहुत सारे एग्जाम है जो कि आप, अ, उसके साथ साथ आप जैम का एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। ये ऐसे एग्जाम है जो कि आप 2023 में देने वाले हो, आप ये सिक्स स्टूडेंट। तो इन सारे एग्जाम में जो भी फिजिक्स के अंदर जितनी भी फिजिक्स होती है, स्पेशली मैं जैम, टीफर और, अ, जेस्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो कि आपको एक अच्छा स्कोर, देखिए जैम के अंदर अगर एक स्टूडेंट नॉर्मल स्टूडेंट 60 प्लस स्कोर कर लेता है, ठीक है, तो ऑब्वियस है कि उसको एक अच्छी आईआईटी यानी कि टॉप की आईआईटी में आराम से एडमिशन मिल जाएगा। अगर आपको आईआईटी दिल्ली, बॉम्बे, मद्रास इस तरीके का आईआईटी चाहिए तो आपको क्या करना है, 60 प्लस स्कोर करना है। तो मैं आपको ऐसे टॉपिक्स कुछ यहाँ पे सजेस्ट करने वाला हूँ जो कि आपको ऑल अराउंड पेपर में अगर आप केवल इतने टॉपिक पढ़ के जाओ तो आप देखोगे कि 70 टू 80 जो नंबर का क्वेश्चन पेपर है वो आपसे पूछा गया होगा इन टॉपिक से, ठीक है भाई। तो चलिए बात करते हैं Mathematical Physics से। तो सबसे पहले और सबसे बेसिक जो फिजिक्स होती है, सब सारे बच्चों को पढ़ना वो Mathematical Physics होती है। देखो यार, Mathematical Physics में सबसे पहले जब स्टार्ट करोगे तो एक तो पढ़ लेना कोऑर्डिनेशन सिस्टम, ठीक है, कोऑर्डिनेशन सिस्टम पढ़ लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन करने के लिए। और दूसरा पढ़ लेना है डिराक डेल्टा, है ना। ये ऐसा नहीं है कि सिलेबस में मेंशन है, but one of the most important topics है जहां से हर साल क्वेश्चन आते हैं। ओके, सो अगर टॉपिक के बारे में बात करूँ तो आपको कंप्लीट वेक्टर पढ़नी है, है ना। वेक्टर में जितना भी पार्ट है, ऐसा नहीं कि वेक्टर का कुछ पार्ट छोड़ना है सर, कुछ पार्ट नहीं करना है, आपको वेक्टर का पूरा पार्ट कंप्लीट करना है जो जो वेक्टर के अंदर मेंशन है, चाहे वेक्टर थ्योरम्स है, वेक्टर कैलकुलस है, दोनों पार्ट आपको कवर करने हैं। ओके, सेकंड पार्ट आपको डिस्कस करना है यहाँ पे मैट्रिक्स का। मैट्रिक्स के अंदर भी properties of matrix, eigen value, eigen functions, है ना, डिफरेंट टाइप ऑफ जो मैट्रिक्स होती है वो पूरा कवर करना है, because these are the two important topics जहां से हर साल 2 से 3 क्वेश्चन बनते रहते हैं मैथमेटिकल के अंदर। ओके, फिर मैं आपको थर्ड जो टॉपिक यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ वो आपको पढ़ना है डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है, क्योंकि यहाँ से बहुत डिफरेंशियल इक्वेशन और वन ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर पढ़ने हैं केवल, सेकेंड ऑर्डर के डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत रेयर आते हैं। फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ने हैं आपको, जो कि IIT JAM में अक्सर पूछता है। अगर आप सेकेंड ऑर्डर पढ़ेंगे तो second order simple differential equation पढ़ना है, आ, मतलब होमोजीनियस तरीके का पढ़ना है, non homogeneous second order differential equation नहीं पढ़नी है। अगर आप सेकेंड ऑर्डर पढ़ेंगे तो सेकेंड ऑर्डर में आपको होमोजीनियस पढ़ना है केवल, ओके, है ना, यानी कि जहां पे आप ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाते हैं वो वाली इक्वेशन पढ़नी है, बाकी नहीं पढ़ना है। Is this clear? तो वेक्टर क्लियर हो गया, I thought, uh, matrix पता चल गया आपको डिफरेंशियल इक्वेशन के। फिर आपको सीरीज पढ़नी है तीसरे नंबर पे, आप चौथे नंबर पे आपको कुछ सीरीज पढ़नी है। जैसे यहाँ पे, uh, अगर मैं आपको सीरीज के बारे में बात करूं तो, uh, सबसे पहले तो आपको टेलर सीरीज पढ़ लेना है।
इससे क्वेश्चन आते हैं। टेलर सीरीज के बाद मैक्लूरिन सीरीज को क्वेश्चन कर लेने हैं और फोरियर सीरीज के क्वेश्चन कर लेने हैं। अ, मतलब हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इन तीनों में से एक सीरीज का क्वेश्चन आपको पक्का देखने को मिलेगा IIT JAM के अंदर। ओके, कॉम्प्लेक्स नंबर बहुत वास्ट है, पढ़ने की जरूरत है नहीं आपको, बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते भी नहीं यहाँ पे, ठीक है। अगर चाहो तो जैकोबियन पढ़ लेना, बट रेगुलर क्वेश्चन नहीं आता है जैकोबियन से, है ना। ऑल्टरनेट ईयर में या कभी-कभी जैकोबियन का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो मैथमेटिकल के अंदर अगर कोई स्टूडेंट, है ना, जैसे मैथमेटिकल मान लो बारह से पंद्रह नंबर की आती है, तो मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि ये आपको दस से आठ से दस नंबर तक ये दिला देंगे केवल इतने टॉपिक, ठीक है, श्योरिटी के साथ आठ से दस नंबर। तो दो तीन नंबर का छोड़ना है तो कोई दिक्कत है नहीं। तो मैथमेटिकल के अंदर आप अगर तैयारी कर रहे हैं IIT JAM JEST TIFR की, तो please do all these topic carefully. अब बात करते हैं Modern physics की। देखिए Modern physics स्कोरिंग है पर लेंदी है। Again modern physics is very lengthy but scoring. You can say sir it is scoring but it is lengthy too, it is lengthy also. Scoring तो है बट लेंदी भी है। Modern physics के अंदर सबसे पहला पार्ट मैं बता देता हूँ, रिलेटिविटी का आता है। तो रिलेटिविटी में मेरे प्यारे बच्चों, रिलेटिविटी में एक तो लॉरेंट्ज ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ लेना, ठीक है भाई, लॉरेंज का ट्रांसफॉर्मेशन जितने तरीके के होते हैं वो पढ़ लेना। Quite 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 important Lorentz transformation. Lorentz transformation के बाद आपको टाइम डायलेशन पढ़ लेना है, ठीक है, टाइम डायलेशन पढ़ लेना है। और तीसरा टाइम डायलेशन के साथ साथ लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशन में सबसे पहले रिलेटिविटी में लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशन, टाइम डायलेशन और लेंथ कॉन्ट्रैक्शन के जो क्वेश्चन है, है ना, लेंथ कॉन्ट्रैक्शन, ये तीन ऐसे टॉपिक है जो कि आपको फॉर, uh, IIT JAM प्रिपेयर करने हैं। कहाँ पे? Modern physics के अंदर, है ना, कहाँ पे तैयार करने हैं? Modern physics के अंदर। रिलेटिविटी के बाद अगर मैं बात करूँ एटॉमिक फिजिक्स की, एटॉमिक एंड न्यूक्लियाई के बारे में बात करूँ तो एटॉमिक और न्यूक्लियाई में सबसे पहली चीज आपको एटॉमिक मॉडल, एटॉमिक मॉडल में बोहर एटॉमिक मॉडल और उसके सवाल करने हैं। बोहर एटॉमिक मॉडल पूरा कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। न्यूक्लियाई में बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ न्यूक्लियस से क्वेश्चन आता है, basic property plus radioactivity, radioactivity दो चीज पढ़ लेना, अगर क्वेश्चन आने वाला होगा तो आ जाएगा, अदरवाइज ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। मोस्ट ऑफ द बच्चे सबसे ज्यादा जो फंसते हैं वो क्वांटम में फंसते हैं, क्योंकि क्वांटम हर कोई टीचर बहुत ज्यादा लेंदी पढ़ा देता है। मैं आपको ज्यादा नहीं बता रहा हूँ, क्वांटम में कुछ स्पेशल बातें बता रहा हूँ, वो पढ़ लेना। देख भाई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ लेना, photo electric effect quite important है, कॉम्पटन इफेक्ट, कॉम्पटन इफेक्ट बहुत ही जरूरी है यार, मतलब कॉम्पटन इफेक्ट के बिना नहीं चलेगा तुम्हारा काम, ये मैं आपको बता दूँ। कॉम्पटन इफेक्ट के बाद probability of finding the particle, probability, okay, expectation value, expectation value वाला क्वेश्चन, एक्सपेक्टेशन वैल्यू निकालना, ये आपको श्योर शॉर्ट हंड्रेड परसेंट पढ़ लेना है, ठीक है। फिर आपको श्रोडिंगर इक्वेशन के सोल्यूशन पढ़ना है, यानी कि वन डायमेंशनल बॉक्स और and three dimensional box, three dimensional box, harmonic oscillator, अगला टॉपिक है हार्मोनिक ऑक्सीलेटर, हार्मोनिक ऑक्सीलेटर ये भी एक क्वाइट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके जीवन में रहेगा जो कि IIT JAM में हेल्प करेगा आपको, ठीक है। So these are the most important topic which you need to study for your IIT JAM preparation, ठीक है, Modern physics के अंदर। इसके अलावा Modern physics ज्यादा नहीं भी पढ़ोगे तो काम चल जाएगा, इतने से काम चल जाता है। और एक और टॉपिक पढ़ लेना यार, वेव पार्टिकल डुअलिटी, इससे वेव वेलोसिटी और ग्रुप वेलोसिटी का क्वेश्चन आता है, वेव पार्टिकल डुअलिटी डुअल, और इससे क्वेश्चन आता है वीपी एंड वीजी वाला, इसके रिलेशन का क्वेश्चन आता है। And I thought it is one of the most important question in whole syllabus, okay. तो ये Modern physics की बात हो गई। क्लासिकल जनरली बच्चे लाइक नहीं करते हैं, छोड़ना चाहते हैं, बट आई सजेस्ट कि क्लासिकल पढ़ लेना। क्लासिकल में कुछ बेसिक चीजें होती है, जैसे सबसे पहले NLM, Newton's laws of motion, अगर जितने आते हैं उनको करने की कोशिश करो, ठीक है। दूसरा टॉपिक इसमें, अ, फोर्सेस पढ़ने की कोशिश करो, इसमें बेसिकली कोरियोलिस फोर्स पढ़ लो, कोरियोलिस फोर्स का इज क्वाइट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। थर्ड चीज इसमें केपलर लॉ पढ़ लेना, Kepler's law is again a very important and quite important thing for, uh, exam as well. Kepler's law पढ़ लेना, पक्का क्वेश्चन आता है, है ना। सेंटर ऑफ मास निकालना सीख लो, रेगुलर और इरेगुलर ज्योमेट्री का centre of mass, uh, centre of mass के बाद, है ना, uh, आप पढ़ लो यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के क्वेश्चन डील कर लो, it is again important. Moment of inertia निकालना सीख लो हर बॉडी का, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया की थ्योरम्स पढ़ लेना, ठीक है। Moment of inertia and moment of inertia की theorems, one question going to ask from this particular topic. Bernoulli equation and equation of continuity, ठीक है, Bernoulli's equation, so Bernoulli's equation and continuity equation. तो Bernoulli equation and continuity equation is again quite, uh, basic and very important for all of you. So these, these, these are the very well known topics. I told you these are the very well known and very important topic in, uh, mechanics for IIT JAM preparation. There are lots of topic, बहुत सारे टॉपिक है, बट ये वो टॉपिक है जो आपको करने चाहिए। देखिए मजेदार और सबसे इंपॉर्टेंट, इससे लगभग लगभग 15 टू 20 नंबर का आता है IIT JAM के अंदर ईएमटी का पार्ट। अब बच्चों ईएमटी में ना, ईएमटी में थोड़ा ध्यान समझना, ईएमटी में पूरा पढ़ना है ना, ईएमटी में कभी भी आधा अधूरा सजेस्ट नहीं करता हूँ, कंप्लीट सिलेबस, चाहे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक हो, चाहे वो मैग्नेटोस्टैटिक हो, चाहे वो ईएमआई हो, भले ही ईएमआई और एसी ये दो टॉपिक छोड़ लेना, एक एक क्वेश्चन आता है कभी नहीं आता है, बट इलेक्ट्रोस्टैट अच्छे से पढ़ना, मैग्नेटोस्टैट अच्छे से पढ़ना, मैक्सवेल इलेक्ट्रोडायनेमिक, ओके, Maxwell electrodynamic equation. So one of the most important topic is Maxwell electrodynamic equation, ये पढ़ लेना अच्छे से, तो आपकी ईएमटी पूरी तरीके से कवर हो जाने वाली है यहाँ से। वेव एंड ऑसिलेशन, देखिए इसमें तीन पार्ट है, wave oscillation and optics, wave oscillation and optics. तो वेव ऑसिलेशन में सबसे पहले सुपरपोजिशन यानी कि Lissajous figure, superposition of wave, superposition of SHM पढ़ लेना, जहां पे आप लिसाजस फिगर पढ़ते हैं, this is very important. Damped, damp harmonic oscillation, damped harmonic oscillation quite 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 important for all of you. Damped harmonic oscillation आपको पढ़ना है यहाँ पे। फिर आपको वेव इक्वेशन पढ़नी है, ठीक है, वेव इक्वेशन पढ़नी है। और वेव इक्वेशन में भी स्टैंडिंग वेव यानी कि डिफरेंट डिफरेंट तरीके की वेव वेलोसिटी, ग्रुप वेलोसिटी वो पढ़ लेना है। डॉपलर इफेक्ट आपको पढ़ना है, डॉपलर इफेक्ट पढ़ना है, ठीक है। और open and close organ pipe पढ़ना है, ध्यान रखिए, open and closed organ pipe. ये एक क्वाइट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जहां से मैं हमेशा देखता हूं कि क्वेश्चन पूछा जाता है, ये one of the most important question है। फिर आपको लेंस फॉर्मूला, बेसिकली लेंस फॉर्मूले के क्वेश्चन आते हैं हमसे, ठीक है। और एक क्वेश्चन रिजॉल्विंग पावर का पूछा जाता है हमेशा, रिजॉल्विंग पावर का क्वेश्चन पूछा जाता है ऑप्टिक्स से। डिफ्रैक्शन से एक क्वेश्चन आता है, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग का अच्छा अच्छा है, ठीक है, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग पढ़ लेना, इससे एक क्वेश्चन आता है, न्यूमेरिकल करना सीख लेना इसका। Polarization one of the most important topic है, पोलराइजेशन, सर्कुलर इलेक्ट्रिकल पोलराइजेशन, ये आप एएमटी में भी पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ लीजिएगा, इससे क्वेश्चन बनने की संभावना पूरी पूरी रहती है। और इंटरफेरेंस पढ़ लेना, ठीक है। तो ये इतने टॉपिक जितने लिखे हैं नोट कर लो, कॉपी खोलो, और लेक्चर में बैठे हो तो कॉपी खोल के इन टॉपिक को नोट कर लो। I hope, uh, all these topic are, uh, quite important. देखो इलेक्ट्रॉनिक्स में बीजेटी पढ़ लेना, एक क्वेश्चन बीजेटी का आएगा, एक क्वेश्चन जेनर डायोड का आएगा, ठीक है। ये है एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स। डिजिटल पूरी पढ़ लेना, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में गेट पढ़ लो, गेट के बाद नंबर सिस्टम पढ़ लो, ठीक है, और बुलियन पढ़ लो। तो गेट ये तो पूरा पढ़ना है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स पूरी पढ़नी है, और एनालॉग में केवल बीजेटी और जेनर डायोड पढ़ना है, ठीक है भाई। और फिर बात करें तो अगर हम इलेक्ट्रॉनिक्स के बाद एसएसपी के बारे में बात करें, सॉलिड स्टेट फिजिक्स के बारे में बात करें, तो सॉलिड स्टेट फिजिक्स में क्रिस्टल सिस्टम पढ़ लेना, क्रिस्टल सिस्टम, और मिलर इंडिसीज, मिलर इंडिसीज, ठीक है, ये पढ़ना है आपको, और ब्रैग्स लॉ पढ़ना है, ठीक है।
सिलेबस में बहुत चीज़ मेंशन है, वहाँ से क्वेश्चन नहीं आता, और यहाँ से ब्रैग्स लॉ पढ़ लेना है। तो ये बात होगी इलेक्ट्रॉनिक और एसएसपी की। तो प्लीज़ एनी डाउट नीचे या तो हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए। बहुत जल्दी हम आपको IIT JAM के प्रोस्पेक्टिव से, अगर आप IIT JAM 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो we launching a crash course already आप हमारे ऐप स्टोर से, ठीक है, यानी कि गूगल प्ले स्टोर पे जाके ऐप डाउनलोड कर सकते हैं PhysichemAcademy. फिजिकेम, अगर आप सिंपली फिजिकेम सर्च करेंगे, फिजिकेम सर्च करेंगे कहाँ पे, टेलीग्राम ग्रुप पे, तो you found आपको वहाँ पे दिखेगा, है ना, कि हमारा ऐप दिखेगा जिसको आप डाउनलोड करके फ्री में पूरी स्टडी मटेरियल की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल पूरा 100% free study material, test series 100% हम फ्री कराएँगे आपको, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। बस आपको पे क्या इसके लिए करना है, you have to pay for only the crash courses and live courses and recorded courses, और मिनिमम कॉस्ट मैक्स है ना, मिनिमम मतलब हमारा जो कोर्स है पूरा IIT JAM का हज़ार रुपये से स्टार्ट होगा और ये 4000 के अंदर सिमट जाएगा। समझ रहे हैं बात को? तो आपको 1000 रुपये में भी पूरा कोर्स मिल जाएगा रिकॉर्डेड। इस तरीके का हम आपके लिए ऐप बना रहे हैं, है ना, वो आप प्ले स्टोर पे जाओ, फिजिकेम कर सर्च करो, डाउनलोड कर लो वहाँ से, ठीक है। फिर बात करें केटीजी की, यानी कि काइनेटिक थ्योरी एंड थर्मोडायनेमिक्स की, ठीक है, काइनेटिक थ्योरी और इसके बारे में भाई थर्मोडायनेमिक में, तो केटीजी में सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। तो केटीजी के अंदर यानी कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के अंदर सबसे पहले आपको वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ना है, यानी कि तीन तरीके की वेलोसिटी होती है। वेलोसिटी यानी कि speed of gases, velocity of gases, RMS most probable, है ना, ये सारी स्पीड पढ़नी है। फिर आपको मोनो, डाई और ट्राई एटॉमिक गैस पढ़नी है, आपको पढ़नी है mono, di, tri atomic gas. ये टॉपिक को ध्यान से पढ़ लेना है। This is again a quite important topic जो मैं आपके लिए मानता हूं कि ये आपको पढ़ना चाहिए, ओके। फिर मीन फ्री पाथ, केटीजी में मीन फ्री पाथ पढ़ना खासा इंपॉर्टेंट है। Mean free path, okay, mean free path again important sir, देख लो, ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। फिर थर्मो के बारे में बात करें तो थर्मो में लॉज, थर्मोडायनेमिक के जितने लॉज होते हैं ये आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। प्रोसेसेस, थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेस का क्वेश्चन आता है। Work done in thermodynamic processes, ये एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एंट्रोपी का सवाल, एंट्रोपी निकालना किसी सिस्टम की, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंट्रोपी सिस्टम के लिए सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक, एक क्वेश्चन हमेशा कार्नोट इंजन का आएगा, इजी और इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंदर आ जाएगा ये Carnot engine. Clausius Clapeyron equation से उतना नहीं पूछता है, बट मैक्सवेल थर्मोडायनेमिक रिलेशन पक्का पूछेगा। मैक्सवेल थर्मोडायनेमिक रिलेशन डियर, ये पढ़ लेना है। और मैक्सवेल थर्मोडायनेमिक रिलेशन के बाद, मैक्सवेल थर्मोडायनेमिक रिलेशन के बाद आपको मैक्सवेल बोल्ट्जमैन, बोस आइंस्टीन और फर्मी डिराक स्टैटिक पढ़नी है, स्टैटिस्टिक पढ़नी है, ठीक है। Maxwell Boltzmann, Bose Einstein, Fermi Dirac statistic पढ़नी है। और इसी के साथ आपको एंसेंबल के बेसिक आइडिया ले लेना है, ठीक है। तो ये केटीजी थर्मोडायनेमिक का सिलेबस मैं बता रहा हूँ, जहाँ से 100% मैं आपको गारंटी देता हूँ कि एक भी सवाल इनसे बाहर नहीं पूछा जाएगा। Okay, so all the best. Again I will telling you कि आप टेलीग्राम ग्रुप, हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़िए और साथ ही साथ ऐप स्टोर पे जाके, यानी कि जो गूगल प्ले स्टोर होता है गूगल का, वहाँ पे जाके आप फिजिकेम करके, है ना, हमारा जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए। बहुत जल्द आपको वहाँ पे फ्री टेस्ट सीरीज मिलने लगेंगी, आपको फ्री स्टडी मटेरियल मिलेगा और आपको लगभग 50% IIT JAM का कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट हम अवेलेबल करा देंगे for sure. So God bless you, take care, bye bye.